जय श्री राम भक्तजनों, प्यारे भक्तों, jivan mein khushiyon ke darvaje khul jayenge अगर ऐसा कर लिया। कैसा? आप ध्यान से सुने, समझें और अपने जीवन में उतारने का प्रयास करें। देखिए, संसार के पदार्थों को इकट्ठा करने से आपको कुछ नहीं मिलेगा। आपको जो भी कुछ मिलेगा भगवान की भक्ति से मिलेगा। ये पदार्थ तो एक दिन ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन भक्ति दिन दूनी और रात चौगुनी बढ़ेगी आपकी, उसमें बिल्कुल भी घाटे का सौदा नहीं है। इसलिए आप संसार की जो चीज़ें हैं उनके पीछे मत दौड़ो और आप किसी भी प्राणी से कभी भी घृणा मत करो। अगर आप घृणा करोगे तो आपका कर्म अपने आप बिगड़ जाएगा। और भक्तों, ये माया तो असत्य है और भक्ति ही सत्य है, और असत्य चीज़ कभी रुकती नहीं है, हमेशा एक जैसी रहती नहीं है, और सत्य हमेशा एक जैसा रहता है। आप प्रकृति के नियमों का पालन करो। अगर आप प्रकृति के नियमों का पालन करेंगे तो भगवान आपको वह भक्ति देंगे जिसकी आपके अंदर कल्पना भी नहीं है। वह आपकी भक्ति के अंदर उस आपकी सुरती को शब्द से जोड़ देंगे। और अगर आप चाहते हैं कि भक्ति में हम आगे बढ़ें और अपने jivan mein khushiyon ke darvaje खोल दें, तो आपको यह करना ही होगा। आपको ज़्यादा इच्छा नहीं करनी है, नम्र भाव से हमेशा रहना है और किसी भी कामना से पहले आप कोई भी कार्य करें तो भक्तों, उस कार्य करने से पहले आप जिस भगवान को मानते हैं, जिसको आप जाप करते हैं, जिसकी आप पूजा करते हैं और जिसके अंदर आपका पूरा सौ परसेंट विश्वास है, उसको आप पहले मन से प्रार्थना करें और बोलें कि हे परमपिता परमात्मा, हे ईश्वर, हे अल्लाह, हे गॉड, मैं यह काम करने जा रहा हूँ और मेरा ये काम सफल हो। तो अगर आप ऐसे बोलेंगे तो वास्तव में आपके jivan mein khushiyon ke darvaje khul jayenge, इसमें कोई संदेह नहीं है। क्योंकि हम करते क्या हैं, हम जब कोई दुख होता है, जब कोई परेशानी होती है तो हम उसे याद करते हैं। क्योंकि संतों ने कहा है ना कि दुख में सुमरन सब करें, सुख में करें न कोई, और जो सुख में सुमरन करे तो दुख काहे को हो। इसलिए आप उसको बिना दुख के खुशी हो, आपको सुख हो, आप उसको याद करते रहें। और ये बात आप गांठ बांध लें, आप खाना खाएं, आप कहीं जाएं, आप कोई नया काम करें, आप सोएं, आप उठें, आप बैठें, तो आप उस भगवान को, उस अल्लाह गॉड को, उस सर्वशक्तिमान को, जिसको भी आप मानते हैं, जहाँ तक आपका विश्वास है, जिसमें आपका सौ परसेंट विश्वास हो, अगर उसको याद करेंगे तो वास्तव में आपके jivan mein khushiyan ही खुशियाँ होंगी, आपके खुशी के darvaje khul jayenge अगर आपने ऐसा कर लिया जो हमने बताया है। तो आशा करते हैं आप ऐसा ज़रूर करेंगे। अर्जी हमारी है, मर्जी आपकी है। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।